Students, welcome to our channel. Today we are going to discuss about the next part of our previous class, that is endotracheal intubation. जैसा कि endotracheal intubation में अब तक हमने endotracheal intubation के indications पढ़ लिए, endotracheal intubation के प्रोसीजर्स के बारे में देख लिया, टाइप देख लिए, कौन कौन से आर्टिकल्स endotracheal Intubation के दौरान हमें ज़रूरत पड़ सकती है उन सारे आर्टिकल्स के बारे में देख लिए, कौन से मैन्यूवर्स हमने कौन कौन से मैन्यूवर्स हम endotracheal Intubation को ईजीली ईजी बनाने के लिए कौन कौन से मैन्यूवर्स काम में ले सकते हैं, वो सारे मैन्यूवर्स हमने अब तक देख लिए हैं। कल हमने कल की क्लास में हमने देखा था कि endotracheal Intubation का जो प्रोसीजर है वो क्या होता है। तो अब तक की जो क्लासें हैं, अगर किसी को कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज का हमारा टॉपिक है बेनिफिट्स ऑफ endotracheal Intubation की endotracheal Intubation के कौन कौन से बेनिफिट्स होते हैं। तो फर्स्ट वन आइए हम देखते हैं, वन बाई वन हम बेनिफिट्स को देखते हैं कि कौन कौन से बेनिफिट्स हैं जो endotracheal Intubation के फायदे कौन कौन से हैं। फर्स्ट वन है इंक्रीज इन ऑक्सीजन सप्लाई। जैसा कि कोई पेशेंट है ट्रॉमा की कंडीशन, ट्रॉमा कंडीशन के अंदर आया है, तो ट्रॉमा कंडीशन के अंदर पेशेंट है तो उसका अगर रेस्पिरेटरी फेलियर का केस है या फिर चेस्ट ट्रॉमा हो गया, हेड इंजरी हो गई, उस कंडीशन के अंदर पेशेंट अगर वेंटिलेशन मेंटेन नहीं कर पा रहा, रेस्पिरेशन उसको मेंटेन नहीं कर पा रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर हम क्या करेंगे, पेशेंट को endotracheal Intubation करके वेंटिलेटर के साथ वेंटिलेटर सपोर्ट पे रख सकते हैं, जिससे पेशेंट की ऑक्सीजन सप्लाई है वो प्रॉपर हो सकेगी। एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया के दौरान भी endotracheal Intubation का काफ़ी यूज किया जाता है। मोस्ट कॉमनली इसी endotracheal Intubation का ही यूज किया जाता है in case of general anaesthesia. General anaesthesia के अंदर पेशेंट को एनेस्थेटाइज करने के बाद, कंप्लीट एनेस्थेटाइज करने के बाद एंडोट्रेकियल इंट्यूबेट किया जाता है। इंट्यूबेट करके पेशेंट को एनेस्थीसिया मशीन और वेंटिलेटर के साथ कनेक्ट करके ऑक्सीजन मेंटेन की जा ऑक्सीजन सप्लाई मेंटेन की जाती है। साथ ही साथ जो एनेस्थीसिया की जो ड्रग्स हैं, जैसे कि ना कुछ वेपोराइजर्स यूज किए जाते हैं एनेस्थीसिया मशीन के अंदर, सीवोफ्लूरिन और आइसोफ्लूरिन है, तो ये सारे एनेस्थीसिया मशीन है, ये सारी क्या इनहेलेशन के थ्रू पेशेंट को दी जाती है। तो endotracheal Intubation के थ्रू इन सारी गैस को भी पेशेंट को वेपोराइजर्स को, वेपर्स को दिया जाता है, ताकि पेशेंट का जो जनरल एनेस्थीसिया है वो काफ़ी हद तक मेंटेन रह सके। नेक्स्ट वन है improve the oxygen exhalation of improve the exhalation of the CO two. CO two के एक्सहेलेशन को, क्योंकि वेंटिलेटर के ऊपर अगर पेशेंट रहेगा तो वेंटिलेटर है खुद अपने आप से पेशेंट के लंग्स से क्या कर पाएगा, जो भी गैसेज है सी ओ टू है उसको एक्सट्रैक्ट कर पाएगा, बाहर निकाल पाएगा और एक्सहेलेशन है वो काफ़ी इंप्रूव हो जाता है। तो ये सारे हमारे बेनिफिट्स हैं जो कि endotracheal Intubation के हैं। ठीक है, ऑक्सीजन सप्लाई बढ़ जाती है, जनरल एनेस्थीसिया में काम में लिया जाता है, उसी दो जनरल एनेस्थीसिया के दौरान पेशेंट को इंट्यूबेट करते हैं, endotracheal इंट्यूबेट करते हैं, साथ ही साथ सी ओ टू का एक्सहेलेशन है वो काफ़ी इंप्रूव हो जाता है। अगर कोई पेशेंट रिटेन कर रहा है सी ओ टू को, तो उस कंडीशन के अंदर पेशेंट को endotracheal Intubation के थ्रू हम कर सकते हैं, पेशेंट को सी ओ टू रिटेंशन को प्रिवेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है साइड इफेक्ट्स। हर चीज़, कोई चीज़ फ़ायदा कर रही है तो डेफिनेटली उसके कुछ ना कुछ तो साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो endotracheal Intubation के कौन कौन से साइड इफेक्ट्स हैं, आइए हम उनको देखते हैं। तो फर्स्ट वन साइड इफेक्ट्स है टेकीकार्डिया। endotracheal Intubation के दौरान टेकीकार्डिया पेशेंट के अंदर देखा जाता है, क्योंकि जब भी आप पेशेंट को एनेस्थेटाइज कर देते हो उसके बाद पेशेंट के अंदर क्या होता है, जो भी वेगल रेस्पॉन्स है, ठीक है, वो प्रेजेंट होता है। और वेगल रेस्पॉन्स के थ्रू जैसे ही आप ट्रेकिया के अंदर जाओगे तो क्या होगा, वेगस नर्व स्टिमुलेट होगी, वेगस नर्व स्टिमुलेट होगी तो वेगस रेस्पॉन्स जनरेट होगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम से और उसके थ्रू टेकीकार्डिया होगा। उस जो भी आप जैसे ही आप जो जो भी इरिटेशन हुई है टिश्यूज को, उस इरिटेशन को कम करने के लिए पेशेंट जो बॉडी है वो रिएक्ट करेगी टेकीकार्डिया के साथ, हाइपरटेंशन होने के चांसेज हैं। ये दोनों चीज़ें काफ़ी कॉमनली देखने को मिलती हैं। और इन टेकीकार्डिया और हाइपरटेंशन को प्रिवेंट करने के लिए या फिर एक स्मूथ एंडोट्रेकियल इंटूबेशन के लिए नॉर्मली क्या यूज किया जाता है, पेशेंट को लीडोकेन यूज किया जाता है, लीडोकेन दिया जाता है, मेडिसिन है, इंजेक्शन है, लीडोकेन दिया जाता है, ठीक है, एनेस्थीसिया की ड्रग है, लीडोकेन दिया जाता है। और इस लीडोकेन का यूज करके पेशेंट के जो इंट्यूबेशन है उसको काफ़ी स्मूथ बनाया जा सकता है। इंक्रीज सिक्रेशन, सिक्रेशन बढ़ जाते हैं क्योंकि जैसे ही आप एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन को इंसर्ट करोगे, endotracheal Tube को आप इंसर्ट करोगे ट्रेकिया के अंदर, तो ट्रेकिया के आसपास के जो भी टिश्यूज होंगे वो उसके उसको रिएक्ट करेंगे। जैसा ही endotracheal Tube जाएगी तो वो क्या कर रही है, इरिटेट कर रही है ट्रेकिया के टिश्यूज को, और जो ट्रेकिया के जो टिश्यूज हैं वो क्या करेंगे, उस इरिटेशन को प्रिवेंट करने के लिए क्या करेंगे, वो सिक्रेशंस का सिक्रेशंस का जो प्रोडक्शन है, गॉबलेट सेल्स होती हैं वो क्या करेंगे, म्यूकस के प्रोडक्शन को बढ़ा देंगे, और म्यूकस का प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से क्या होगा, पेशेंट के अंदर सिक्रेशंस है वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, हो सकता है एयरवे ब्लॉक हो, ठीक है। तो सिक्रेशंस भी इंक्रीज हो सकते हैं, ये भी साइड इफेक्ट है। टेकीकार्डिया, हाइपरटेंशन, क्योंकि टिश्यू इरिटेट होगा तो वेगस नर्व स्टिमुलेट होगी, वेगल रेस्पॉन्स जनरेट होगा। साथ के साथ वहाँ पे लेरिंगोस्पाज्म और ब्रोंकोस्पाज्म होने के भी चांसेज होते हैं। लेरिंगोस्पाज्म और ब्रोंकोस्पाज्म भी एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन के क्या हैं, साइड इफेक्ट्स हैं। और इन साइड इफेक्ट्स को प्रिवेंट करने के लिए, ब्रोंकोस्पाज्म और लेरिंगोस्पाज्म को प्रिवेंट करने के लिए ये बहुत ही इमरजेंसी कंडीशन है। लेरिंगोस्पाज्म और ब्रोंकोस्पाज्म इंट्यूबेशन के दौरान काफ़ी क्रिटिकल और काफ़ी इमरजेंसी सिचुएशन है। अगर पेशेंट को endotracheal Intubation के दौरान लेरिंगोस्पाज्म और ब्रोंकोस्पाज्म हो रहा है तो उस कंडीशन के अंदर हम पेशेंट को सक्सिनाइल कोलिन देंगे। मोस्ट कॉमनली जो ड्रग यूज की जाती है सक्सिनाइल कोलिन देंगे, मसल्स रिलैक्सेंट है, ठीक है। और सक्सिनाइल कोलिन देकर के हम क्या करेंगे, पेशेंट की जो ट्रेकिया वगैरह है, वोकल कॉर्ड है, मसल्स हैं, जो ट्रे जो ब्रोंक्यूल्स हैं और जो लेरिंग्स की जो मसल्स हैं, उन मसल्स को क्या कर देंगे, तुरंत रिलैक्स कर देगी ये जो मेडिसिन है सक्सिनाइल कोलिन, और इंट्यूबेशन है वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगा। तो ये सारे हैं हमारे साइड इफेक्ट्स। अगर एग्जामिनर हमसे क्वेश्चन पूछता है कि एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन के साइड इफेक्ट्स क्या हैं, तो उसमें है टेकीकार्डिया, हाइपरटेंशन, सिक्रेशन बढ़ जाते हैं, ठीक है, इंक्रीज सिक्रेशन, उसके बाद है लेरिंगोस्पाज्म और ब्रोंकोस्पाज्म। ये सारी चीज़ें एंडोट्रेकियल इंट्यूबेशन के क्या है, साइड इफेक्ट्स हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं। I hope मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर कोई भी आपको डाउट है, कोई भी अगर आपको इन कंटेंट से रिलेटेड किसी भी क्लास में कोई भी डाउट है, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट हम देखते हैं complication of endotracheal tube intubation की endotracheal Tube Intubation करने के कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन होते हैं, तो आइए हम देखते हैं। फर्स्ट वन है इसोफिगस। ट्यूब को आप इसोफिगस के अंदर भी प्लेस कर सकते हैं। बाय मिस्टेक क्या होता है, नॉर्मली हम क्या करते हैं, laryngoscopy करते हैं तो हमें आइडेंटिफाई करना होता है, वोकल कॉर्ड को देखना होता है, एपिग्लोटिस को देखना होता है, ट्रेकिया और इसोफिगस को भी हमें देखना होता है, अच्छे से विजुअलाइजेशन होना जरूरी है। मान लीजिए डिफिकल्ट एयरवे था, उस कंडीशन के अंदर आपको ट्रेकिया और इसोफिगस है वो आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, डिफरेंस नहीं कर पाए, और उस कंडीशन के अंदर आपने ब्लाइंडली इंट्यूबेट किया, लेकिन आपने गलती से क्या किया, ट्यूब को किसके अंदर डाल दिया, इसोफिगस के अंदर डाल दिया। तो उस कंडीशन के अंदर है ट्यूब के अंदर जो इसोफिगस है उसके अंदर आप ट्यूब का प्लेसमेंट कर सकते हो, हो सकता है वहाँ पे स्टमक को इंजरी हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है कि आप जब laryngoscope की जो ब्लेड है जब आप मुंह के अंदर इंसर्ट कर रहे हो, पेशेंट के ओरल कैविटी के अंदर आप इंसर्ट कर रहे हो, तो उस कंडीशन के अंदर हो सकता है कि आप आपने कोई मैनिपुलेशन किया laryngoscope का और उस वजह से कोई इंजरी हो गई, पेशेंट की पेशेंट की ओरल कैविटी के अंदर ब्लीडिंग हो गई, कोई दांत है वो हिल के टूट के गिर गया हो, ठीक है, और लिप्स को इंजरी हो गई हो, तो ये सारी इंजरीज होने के भी कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। साथ के साथ क्या हो सकता है, जब आप ट्यूब को प्लेस कर रहे हो तो हम क्या करते हैं, पायलट बैलून को, पायलट बैलून से हम क्या करते हैं, ट्यूब के endotracheal Tube का जो कप होता है उसको हम पूरी तरह से फुलाते हैं। अगर मान लीजिए आपने उसमें कंप्लीट एयर, जितनी एयर उसको रिक्वायर्ड थी उतनी एयर अगर आपने उसमें इंसर्ट नहीं की है नहीं की है तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, ट्यूब ना ट्यूब है वो क्या होती रहेगी, लीक होती रहेगी। जैसे ही वेंटिलेटर हो गया, जो भी ऑक्सीजन सोर्स है उसमें ऑक्सीजन पुश करेगा, ऑक्सीजन करे, ऑक्सीजन भेजेगा, तो क्या होगा, कुछ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है वो ट्यूब के बैकफ्लो के अंदर भी आएगा। बैकफ्लो के अंदर क्यों आएगा, क्योंकि वहां पे ट्यूब है वो पूरी तरह से इसोफिगस के साथ अटैच नहीं है, कप है वो पूरी तरह से इन्फ्लेट नहीं होने की वजह से जो कुछ अमाउंट ऑफ एयर है वो पीछे की तरफ से बाहर वापस की बाहर वापस आ जाएगा और कुछ अमाउंट ऑफ एयर है वो ही ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री के अंदर जाता है, ठीक है। तो ये होने के भी चांसेस होते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि जो जो एंडोट्रेकियल इंट्यूबेट, जो एंडोट्रेकियल कफ ट्यूब का जो कफ होता है उसको इन्फ्लेट करने के लिए एक प्रेशर रिक्वायर्ड होता है। वो प्रेशर कितना होता है, twenty to thirty centimetre H two O, इतना ही प्रेशर हमें रखना होता है। Twenty to thirty centimetre H two O pressure हमें रखना होता है। इससे ज़्यादा करेंगे तो ट्रेकिया के डैमेज होने के चांसेस हैं और इससे कम प्रेशर रखेंगे तो ट्यूब है वो क्या हो जाएगी, लीक हो जाएगी। अब आपने ट्यूब डाली है, बैलून को इन्फ्लेट कर रखा है, तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, जो ट्रेकिया के जो आज सराउंडिंग टिश्यूज है, उस ट्यूब के सराउंडिंग के जो टिश्यूज हैं वो क्या होंगे, काफ़ी इरिटेट होंगे। इरिटेट होने की वजह से वो क्या करेंगे, एक्सेसिव म्यूकस का प्रोडक्शन करेंगे और एयरवे को ब्लॉक करने की कोशिश करेंगे। साथ के साथ हो सकता है कि आप ट्यूब को जब आप ट्यूब प्लेस कर रहे हो, ट्यूब का प्लेसमेंट चेक कर रहे हो, उसमें आपसे कोई मिस्टेक हो जाए। साथ के साथ नेक्स्ट ये हो सकता है कि आप endotracheal Tube को काफ़ी डीप तक, काफ़ी डीप तक का मतलब होता है कि आप कैरिना, कैरिना से ब्रोंकियस के अंदर चले गए, ब्रोंकियस, ब्रोंकल्स, ब्रोंकियस के अंदर चले जा रहे हो, ब्रोंकस के अंदर जा रहे हो, किसी एक साइड के ब्रोंकस के अंदर भी आप जाकर के ट्यूब को प्लेस कर सकते हो, ठीक है। ये बाई मिस्टेक होता है। नॉर्मली हमें कहाँ प्लेस करना है, कैरिना से थोड़ा सा ऊपर, वन टू टू इंच ऊपर हमें क्या करना होता है, कैरिना से ऊपर रखना होता है ट्यूब को। क्यों रखना होता है, ताकि दोनों एयर, दोनों लंग्स के अंदर जो एयर एंट्री है वो इक्वल हो सके, बाइलेटरल एयर एंट्री है वो इक्वल होनी जरूरी होती है। साथ ही साथ अगर आपने ऑक्सीजन सोर्स कनेक्ट कर रखा है और बहुत ही काफ़ी प्रेशर से, मान लीजिए आप एम्बू बैग कर रहे हो, endotracheal Tube के साथ, तो जो कप, जो अम्बू बैग का जो कफ होता है, ठीक है, जो प्रेशर बनाने का जो कफ होता है, उस कफ को हम क्या करते हैं, नॉर्मली जो रेस्पिरेशन, हमारी जो रेस्पिरेशन रेट होती है, जो रेस्पिरेशन की जो डेप्थ होती है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको कंप्रेस करते हैं, रिलैक्स करते हैं, कंप्रेस करते हैं, रिलैक्स करते हैं। लेकिन आप वहाँ पे काफ़ी स्पीड से करने लग जाओ उसको, बैलून को अगर काफ़ी स्पीड से उसको प्रेस करने लग जाओ तो हो सकता है कि लंग्स के अंदर उस प्रेशर की वजह से जो प्रेशर की वजह से वो इंजरी हो जाए, और जो प्रेशर की वजह से जो इंजरीज होती है उनको बोलते हैं बैरो ट्रोमा, ठीक है। आप जब ट्यूब डाल रहे हो तो उस कंडीशन में हो सकता है कि आप थ्रोट के अंदर कोई इंजरी कर दो तो उस वजह से शॉर्ट थ्रोट भी होने के चांसेस होते हैं। साथ ही साथ ट्रेकिया, अगर जो ट्रेकियल टिश्यूज है उनको आपने डैमेज किया है during the insertion of tube, साथ ही साथ जो endotracheal Tube का जो कफ है उसको आपने काफ़ी एक्सेसिव प्रेशर के साथ इन्फ्लेट करके रखा है तो क्या हो सकता है, ट्रेकिया का इन्फ्लेमेशन भी हो सकता है, और उसको ट्रेकिया की इन्फ्लेमेशन ऑफ ट्रेकिया वो क्या कहलाता है, ट्रेकियाइटिस, ट्रेकियाइटिस कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ से एज ए नर्सिंग ऑफिसर हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरू होता है। बहुत कॉमनली टॉपिक है जिससे क्वेश्चन बहुत एग्जाम्स के अंदर, बहुत ही नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जाम्स के अंदर बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए हम वन बाय वन इन टॉपिक को डिस्कस करते हैं, स्टडी करते हैं। प्लीज़ ध्यान रखिएगा, कीप इन माइंड, नोटिस करते हुए चलिएगा इन टॉपिक्स को। तो आइए आज अब हमारा टॉपिक है एंडोट्रेकियल इंटूबेट हो गया, उसके बाद एंडोट्रेकियल इंटूबेशन के दौरान हमें केयर भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी जब तक पेशेंट को endotracheal Tube है वो उसके प्लेस पर है, endotracheal Tube है वो ट्रेकिया के अंदर है, तो हमें क्या करना होगा। देखिए एंडोट्रेकियल सक्शनिंग सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एज ए नर्सिंग प्रोस्पेक्टस से हम देखें, ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमें जब भी हम पेशेंट आईसीयू के अंदर, ओटी के अंदर केयर कर रहे हैं पेशेंट की, एंडोट्रेकियल इंट्यूबेटेड पेशेंट की केयर कर रहे हैं, तो हमें जैसे ही सिक्रेशंस मिलेंगे, सिक्रेशंस का हमें आइडिया होता है कि हमें मॉनिटर वगैरह, CO2 वगैरह, ये सारे लेवल्स वो अप एंड डाउन होना शुरू कर देते हैं। इस कंडीशन के अंदर हमें क्या क्या लगेगा, अगर एयरवे ब्लॉक ब्लॉक हो रहा है सिक्रेशन की वजह से, हमें क्या करना है, उन सिक्रेशंस को क्या करना होगा, सिक्रेशन को हमें क्या करना है, सक्शन करना होगा। तो उस दौरान हमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, तो फर्स्ट में हम देखते हैं कि एंडोट्रेकियल सक्शनिंग होती क्या है। तो आइए डेफिनेशन देखते हैं एंडोट्रेकियल सक्शनिंग की। Endotracheal suctioning is defined as the removal of secretion from the tracheobronchial tree through an endotracheal tube by the help of a mechanical suction device. Endotracheal tube suctioning के अंदर क्या है, एंडोट्रेकियल सक्शनिंग क्या है, एक सक्शनिंग है। जो भी जो भी endotracheal Tube है उसके अंदर जो भी उसके थ्रू हम क्या करते हैं, जो ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री के अंदर जो सिक्रेशंस अक्यूमुलेट हो रखे हैं उन सिक्रेशंस को बाहर निकालते हैं। कैसे बाहर निकाले, बाहर निकालेंगे, वाया रूट क्या रहेगा, वाया endotracheal Tube. किस डिवाइस का यूज करेंगे, मैकेनिकल डिवाइस का यूज करके, ठीक है। सक्शन है वो एक मैकेनिकल डिवाइस है, मैकेनिकल डिवाइस का यूज करके endotracheal Tube के थ्रू अगर ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री के अंदर जो अक्यूमुलेटेड सिक्रेशंस है उन सिक्रेशंस को अगर हम बाहर निकाल रहे हैं तो उसका उसके हम क्या कहेंगे, एंडोट्रेकियल सक्शनिंग कहते हैं।
ठीक है। अब एंडोट्रेकियल सक्शनिंग जब हम करते हैं, नॉर्मली क्या होता है, endotracheal Tube suctioning के दौरान जो स्पेशल टाइप के कैथेटर्स, कैथेटर्स हैं, उन सक्शनिंग, सक्शन कैथेटर उनका यूज किया जाता है, ठीक है। अब देखिए endotracheal Tube suctioning की जरूरत क्यों पड़ रही है, जरूरत क्यों पड़ रही है, जरूरत इसलिए पड़ रही है कि जब हम भी, जब भी हम ट्रेकिया के अंदर इंट्यूबेट करते हैं, endotracheal Tube इंसर्ट करते हैं, तो हम क्या करते हैं, ट्रेकियल टिश्यूज को क्या करते हैं, इरिटेट करती है। जो ट्यूब को क्या कर रही है, ट्रेकियल टिश्यूज को क्या कर रही है, इरिटेट कर रही है। और जब वो ट्यूब ट्रेकियल टिश्यूज को इरिटेट कर रही है तो उस कंडीशन के अंदर क्या है, वहाँ की जो गॉबलेट सेल्स हैं वो डिफेंस मैकेनिज्म का काम करेंगी और वो क्या करेंगी, जो म्यूकस का प्रोडक्शन है उस इरिटेशन को, जो ट्यूब की वजह से जो इरिटेशन हो रही है उस इरिटेशन को कम करने के लिए वो क्या करेंगी, जो गॉबलेट सेल्स है वो क्या करेंगी, ट्रेकिया की गॉबलेट सेल्स क्या करेंगी, म्यूकस का प्रोडक्शन है मतलब सिक्रेशंस का प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है और उस वजह से हो सकता है कि हमारा एयरवे वो ब्लॉक हो जाए। अब endotracheal Tube है उसकी सक्शनिंग जरूरत क्यों है, endotracheal Tube की सक्शनिंग की जरूरत इसलिए है क्योंकि हमें क्या करना है, एक पेटेंट एयरवे, एक क्लियर एयरवे रखना है ताकि पेशेंट के अंदर जितनी उसकी ऑक्सीजन की डिमांड है उतनी ऑक्सीजन हम पेशेंट को दे सके via the route of endotracheal tube. और पेशेंट का जो वेंटिलेशन है, ठीक है, वेंटिलेशन है, टिश्यू परफ्यूजन है, टिश्यू वेंटिलेशन है, उसको हम इफेक्टिवली मेंटेन रख सकें। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमें endotracheal Tube की सक्शनिंग है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए टाइप्स ऑफ सक्शनिंग है। तो endotracheal Tube suctioning की बात करें तो इमेज में देखिएगा, जो आप, जो इमेज में आप देख पा रहे हैं वो एक सक्शन कैथेटर है, ठीक है, वो एक सक्शन कैथेटर है, ठीक है। इमेज बेस्ड क्वेश्चन, यहाँ पे आपके इमेज बेस्ड क्वेश्चन साथ के साथ क्लियर करते चल रहे हैं ताकि आपको अलग से किसी टॉपिक को, अलग से कहीं किसी बुक को पढ़ने की जरूरत ना पड़े। तो अब सक्शनिंग के टाइप्स को देखते हैं तो फर्स्ट वन ओरोफेरेंजियल सक्शनिंग है, और, और ओरल केविटी और फेरिंग्स का सक्शन कर सकते हैं। नेजोफेरेंजियल है, नेजल केविटी और फेरिंग्स का सक्शन कर सकते हैं। नेजोट्रेकियल है, नाक के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, ट्रेकिया तक जाकर के सक्शनिंग करके आ सकते हैं। Endotracheal Tube suctioning है, एंडोट्रेकियल सक्शनिंग है, वो हम पढ़ेंगे। हमारा मेन फोकस यहाँ पे एंडोट्रेकियल सक्शनिंग के ऊपर होगा, ठीक है। कीप इन माइंड कि हम एंडोट्रेकियल सक्शनिंग को काफी, एंडोट्रेकियल, एंडोट्रेकियल सक्शनिंग को, अ, पॉइंट ऑफ व्यू में रखते हुए, फोकस करते हुए हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्टडी करेंगे। हमारा मेन फोकस किस पे होगा, endotracheal Tube suctioning के ऊपर। नेक्स्ट सक्शनिंग का टाइप है ट्रेकियल सक्शनिंग है। तो ये सारे क्या है, टाइप्स हैं सक्शनिंग के, ठीक है। जो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है वो सक्शनिंग के। और आप इस क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, endotracheal Tube suctioning का हम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। नेक्स्ट देखिए साइज ऑफ सक्शन कैथेटर। तो साइज ऑफ सक्शन कैथेटर मैंने इमेज के अंदर कलर कोडिंग के हिसाब से आपको साइज ऑफ सक्शन कैथेटर है वो बता रखा है, ठीक है। जो ब्लू कलर का है वो कितने, कितने फ्रेंच का है, एट फ्रेंच का है। और एट का जो ब्लैक कलर का है वो क्या है, टेन फ्रेंच का है। जो वाइट का है वो क्या है, ब्लैक, वाइट का है वो ट्वेल्व फ्रेंच का कैथेटर है, सक्शन कैथेटर है। और जो ग्रीन है वो कितना है, फोर्टीन फ्रेंच के सक्शन कैथेटर है। और जो रेड है वो क्या है, सिक्सटीन फ्रेंच कैथेटर है। लगभग यही कलर कोडिंग आपको यूरिनरी कैथेटराइजेशन के अंदर जो भी कलर कोडिंग है उससे मैच करती हुई मिलेगी। ठीक है, suction size of suction catheter की बात करें तो पाँच से आठ फ्रेंच की साइज के जो सक्शन कैथेटर होते हैं उनका यूज किया जाता है इन्फेंट्स के लिए। ठीक है, पीडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट के अंदर, निकू एनआईसीयू के अंदर यूज किया जाता है। ठीक है, पीडियाट्रिक वार्ड के अंदर यूज किया जाता है। तो पाँच से आठ फ्रेंच का सक्शन कैथेटर है उसका यूज कब करना है, इन केस ऑफ इन्फेंट। दस से आठ फ्रेंच का केस कैथेटर है, दस से आठ फ्रेंच के कैथेटर का यूज कहाँ, सक्शन कैथेटर का यूज कहाँ करना है, बच्चों के लिए यूज करना है। और बारह से सोलह मतलब वाइट से लेकर के रेड तक के जो भी सक्शन कैथेटर है उनका यूज कहाँ होगा, एडल्ट्स के लिए यूज होगा। नॉर्मली बच्चों के लिए टेन फ्रेंच का यूज किया जा रहा है और एडल्ट के लिए फोर्टीन और सिक्सटीन फ्रेंच का कैथेटर, सक्शन कैथेटर उसका यूज किया जाता है। सक्शन कैथेटर के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है कि बच्चों के अंदर एक नर्स को पीडियाट्रिक वार्ड में पोस्टेड है, एक नर्स है, उसको एक one year in one year child का सक्शनिंग करनी है, तो एक नर्स है वो किस कलर कोड का या फिर किस साइज का कैथेटर है उसका सिलेक्शन करेगी या करेगा। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इन्फेंट है एक साल का है तो इन्फेंट हमें क्या पाँच से आठ फ्रेंच का कैथेटर है वो काम में लेना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये याद रखना है कि पाँच से आठ फ्रेंच बच्चों को इन्फेंट्स के लिए, आठ से दस चिल्ड्रंस के लिए और बारह से सोलह किसके लिए, एडल्ट के लिए काम में लिया जाता है। साथ के साथ आपको ये कलर कोडिंग भी याद रखनी है कि ये कलर कोडिंग आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। ठीक है, क्योंकि कई बार क्या पूछा जाता है, एग्जामिनर एग्जामिनर पूछ सकता है कि सक्शन कैथेटर दे दे और बोल दे कि ये कितने फ्रेंच किया है, कितने साइज का कैथेटर है। ठीक है, तो इसके लिए आपको कलर कोडिंग भी याद रखनी जरूरी है। नेक्स्ट वन है सक्शन प्रेशर। सक्शन प्रेशर की बात करें तो अकॉर्डिंग टू द एज जो सक्शन प्रेशर है वो वेरी करता है, वो डिपर डिपर होता है। ठीक है, अब सक्शन प्रेशर का यूज क्या है, सक्शन प्रेशर का यूज इसलिए है कि हमें जो भी सक्शनिंग, जो भी सिक्रेशंस है ओरल केविटी के अंदर हैं, नेजोफेरिंग्स के अंदर हैं, पेशेंट के ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री के अंदर अगर जो कोई भी सिक्रेशंस है उन सिक्रेशंस को हमें क्या करना है, सक्शन मशीन के थ्रू सक्शन करके हमें बाहर निकालना है। तो उस दौरान एक एडिक्वेट प्रेशर होना जरूरी होता है ताकि जो एडिक्वेट अमाउंट या कंप्लीट अमाउंट के अंदर हम क्या कर सके, सिक्रेशंस को हम क्या कर सके, बाहर निकाल सके। ताकि सिक्रेशंस अगर बाहर आएंगे तो एयरवे क्या होगा, क्लियर होगा, पेटेंट रहेगा, पेटेंट रहेगा तो ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो काफ़ी इंप्रूव रहेगी पेशेंट की। ठीक है, तो हमें क्या करना है, सक्शन प्रेशर है उसको एडिक्वेट रखना है according to the age of patient. अगर आप बच्चों के अंदर हाई प्रेशर यूज करोगे तो क्या हो सकता है, टिश्यू ट्रोमा होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो उस कंडीशन को प्रिवेंट करने के लिए हमें अकॉर्डिंग टू द एज या आपको एक क्राइटेरिया होता है, उस क्राइटेरिया के अंदर हमें क्या करना होता है, सक्शन प्रेशर को मेंटेन करके रखना होता है। तो आइए हम देखते हैं यहाँ पे, अगर आप इन्फेंट की सक्शनिंग कर रहे हो, इन्फेंट के ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री या ओरल फेरेंजियल सक्शनिंग कर रहे हो, तो हमें क्या करना है, sixty to eighty M M of H G pressure ही रखना है। ठीक है, ये जो मशीन देख रहे हो वो सक्शन मशीन है। यहाँ पर आप ये जो यहाँ पर एक बटन है, उस बटन से आप प्रेशर को सेट कर सकते हो, प्रेशर को कम ज़्यादा किया जा सकता है, प्रेशर को मेंटेन किया जा सकता है इस बटन के थ्रू। तो हमें क्या करना है, जब भी हम किसी इन्फेंट का सक्शनिंग कर रहे हैं तो हमें 60 to 80 M M of H G pressure रखना है। साथ ही साथ नेक्स्ट अगर हम किसी बच्चे का सक्शनिंग कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, 80 टू 100, 80 से 100 एम एम ऑफ एच जी तक प्रेशर रख के हम क्या कर सकते हैं, चिल्ड्रंस के सक्शनिंग कर सकते हैं। और 100 टू 120, 100 से 120 M M of H G pressure हम किसके लिए यूज करेंगे, एडल्ट की सक्शनिंग करने के लिए। एडल्ट के केस में हम क्या यूज करेंगे, 100 से 120, 80 से 100 चिल्ड्रन के केस के अंदर, और अस्सी, साठ से 80 हम किसके लिए यूज करेंगे, इन्फेंट्स के अंदर। तो ये क्राइटेरिया भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। कई बार सीधा क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ लेता है कि नॉर्मल सक्शन प्रेशर कितना होता है, ठीक है, यहाँ वो एज दे देगा हमें, ठीक है, बच्चों के लिए पूछ रहा है, मान लीजिए इन केस ऑफ निकू, एक नर्स निकू में पोस्टेड है, उसको सक्शन करना है एक बच्चे का, तो नर्स को कितना प्रेशर रखना चाहिए, सक्शन मशीन के अंदर कितना प्रेशर रखना चाहिए, तो वहाँ पे कितना प्रेशर रखना चाहिए हमें, sixty to eighty M M of H G pressure हमें रखना चाहिए। तो ये सारे क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, प्लीज़ इनको नोट कीजिएगा, ध्यान रखिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। नेक्स्ट है purpose of suctioning. Purpose of suctioning का मतलब है कि जो सक्शनिंग है वो कर क्यों रहे हैं, ठीक है, जो कोई भी काम कर रहे हैं उसके पीछे कोई उद्देश्य होना चाहिए, कोई पर्पज होना चाहिए, तब जाकर के उस काम का कोई कोई वैल्यू है, वरना कोई वैल्यू नहीं होगी, ठीक है। तो अब सक्शनिंग की क्या वैल्यू है, वैल्यू मतलब पर्पज क्या है, क्यों कर रहे हो, ठीक है। देखिए मेंटेन एयरवे, पेटेंट एयरवे, मान लीजिए एयरवे के अंदर सिक्रेशन भरे पड़े हैं तो हम बाहर से ऑक्सीजन देंगे, वो ऑक्सीजन है पूरी अमाउंट में पेशेंट को नहीं पहुंच पाएगी। तो अगर वो पूरी अमाउंट में पेशेंट को नहीं पहुंच पा रही, क्यों नहीं पहुंच पा रही, क्योंकि पेशेंट का एयरवे वो नैरो होता जा रहा है। किस वजह से, क्योंकि वहां सिक्रेशंस का अक्यूमुलेशन हो चुका है। तो अब सिक्रेशंस को अक्यूमुलेशन हो गया तो हम क्या करेंगे, सक्शनिंग करके हम क्या कर सकते हैं, उन सिक्रेशंस को बाहर निकाल लेंगे और एयरवे क्या हो जाएगा, पेटेंट, और ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो काफी इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट मैंने ऑब्स्ट्रक्शन को क्लियर करने के लिए, अब सिक्रेशन बढ़ रहे हैं, सिक्रेशन बढ़ रहे हैं तो वो क्या करेंगे, ऑब्स्ट्रक्शन कोज करते रहेंगे, धीरे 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 वो क्या हो जाएगा, जो ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री के अंदर जो स्पेस है उसका इनर जो स्पेस है वो क्या हो जाएगा, काफी नैरो हो जाएगा। और उस नैरो स्पेस को, और वो नैरो स्पेस होने की वजह से क्या होगा, जो ऑक्सीजन सेचुरेशन या जो सेचुरेशन है, वेंटिलेशन है, वो प्रॉपर नहीं हो पाता, और प्रॉपर नहीं हो पाने की वजह से क्या होगा, पेशेंट है उसको ब्रीथिंग डिफिकल्टी फील होगी, पेशेंट है उसकी जो ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो डिप करने लग जाएगी। तो उस कंडीशन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, एक, एक एडिक्वेट टाइम इंटरवल के बाद हम क्या करेंगे, सक्शनिंग करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप सक्शनिंग कर रहे हो तो क्या कर रहे हो, ऑक्सीजन जो सिक्रेशंस है उनको आप बाहर निकाल रहे हो, सिक्रेशन बाहर निकालोगे तो क्या होगा, जो एयरवे वो क्लियर रहेगा, पेटेंट हो जाएगा, ठीक है। एयरवे क्लियर हो गया तो क्या होगा, वेंटिलेशन अच्छा हो जाएगा, पेशेंट का ऑक्सीजनेशन इंप्रूव हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ जो सिक्रेशंस अगर वहां पे अक्यूमुलेटेड रहेंगे, अगर आप उनको सक्शनिंग के थ्रू बाहर नहीं निकालोगे तो हो सकता है वहां पे कोई बैक्टीरियल ग्रोथ हो, ठीक है, बैक्टीरिया वगैरह ग्रो करके वहां पे निमोनिया वगैरह कॉज कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, निमोनिया वगैरह या कोई भी कॉम्प्लिकेशन, किसी भी रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, एक एडिक्वेट टाइम इंटरवल के बाद, एक प्रॉपर टाइम इंटरवल के बाद हम क्या करेंगे, सक्शनिंग को सक्शनिंग परफॉर्म करेंगे ताकि पेशेंट का एयरवे वो मेंटेन रहे, साथ के साथ सिक्रेशन वो बाहर आ जाएंगे तो क्या होगा, वहाँ पे इन्फेक्शन कॉज होने के चांसेस कम हो जाते हैं। नेक्स्ट वन है, अगर सिक्रेशन से उनका अक्यूमुलेशन होता रहेगा, ठीक है, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर अगर सिक्रेशन का अक्यूमुलेशन होता रहेगा तो उस कंडीशन के अंदर क्या होने के चांसेस है कि वहाँ पे इन्फेक्शन डेवलप होने के चांसेस है। तो अब उन इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, एक टाइम रेगुलर टाइम इंटरवल के बाद हम क्या कर देंगे, पेशेंट को सक्शनिंग है वो करते रहेंगे। पेशेंट की सक्शनिंग करते रहेंगे तो क्या होगा, एक जो सिक्रेशन है उनका एक्यूमुलेशन नहीं होगा, एयरवे क्लियर रहेगा, ऑक्सीजनेशन इंप्रूव रहेगी, इन्फेक्शन का रिस्क कम हो जाएगा, साथ ही साथ ऑब्स्ट्रक्शन कॉज नहीं होगा। तो ये सारे पर्पज हैं सक्शनिंग के पर्पज है, ठीक है। नेक्स्ट है, आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे का जो प्रोसीजर है, कैसे करना है, कितनी देर तक हम सक्शनिंग करनी है, किस मेथड के साथ सक्शनिंग करनी है, वो मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा। आज की क्लास में इतना ही। I hope मेरी मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपको हेल्प कर रहे होंगे, आपके नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन में आपको हेल्प कर रहे होंगे। साथ ही साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि मेरे चैनल के ऊपर डेली शॉर्ट वीडियोज़ के अंदर, यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर इमेज बेस्ड क्वेश्चन की प्रिपरेशन करवाई जाती है। प्लीज़ आप उनको भी रेफर कीजिएगा ताकि आपको आपकी जो तैयारी है, नॉर्सेट की जो तैयारी है वो काफ़ी इंप्रूव हो सके। I hope मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपके लिए हेल्पफुल है। Please like, share and subscribe. Thank you so much.